एपिसोड की शुरुआत कायरव द्वारा मुस्कान को मंगलसूत्र पहनाने से होती है। अक्षु अभिनव का हाथ पकड़ती है और कहती है कि मैंने आपके सामने तुम्हारा हाथ पकड़ा था, ये हमारे रिश्ते का गवाह है। मैं तुम्हें शादी के बाद छिपी हुई बात बताऊंगी, तुम मुझे बताओ कि तुम्हारे मन में क्या चल रहा है, मैं तुम्हें नहीं देख सकती। तनाव में मैं वादा करता हूं कि मैं इसे संभाल लूंगा। कायरव मुस्कान की मांग में सिन्दूर भरता है। हर कोई ताली बजाता है। अभिनव कहते हैं कि आपको अभि की बात माननी चाहिए थी और अभिर का भ्रम दूर करना चाहिए था। अक्षु चौंक जाती है। पंडित कहते हैं कि अब तुम्हारी शादी हो गई है, जाओ और अपने बड़ों का आशीर्वाद ले लो। कायरव और मुस्कान अभिनव और मुस्कान को गले लगाते हैं। नीला अभिनव को अपने साथ आने के लिए कहती है। कोई घूंघट में आ जाता है। वे सभी मजाक करते हैं। अभिनव ने घूंघट उठा लिया। नीला कहती है कि ये हमारी शादी का एक रस्म है। वह इसे समझाती है। कायरव अभिनव पर मजाक करता है। नीला अभिनव को घूंघट डालकर बैठने के लिए कहती है। आभीर पूछता है कि ये कौन है। वह भी घूंघट में रहता है। दादी का कहना है कि अभीर अभिनव की जिंदगी है। मनीष अक्षु को देखता है। अभिर कहता है कि आप दुनिया के सबसे प्यारे पापा और सबसे अच्छे पापा हैं। अभिनव रोते हैं और उन्हें गले लगा लेते हैं। वह सोचता है, क्षमा करें, मैं एक अच्छा पिता नहीं बन सका, लेकिन आप दुनिया के सबसे अच्छे बेटे हैं। आप चौंक गए, लेकिन आपने कारण नहीं पूछा, क्षमा करें। वह कहते हैं कि तुम दुनिया के सबसे अच्छे बेटे हो। रस्म पूरा हुआ। नीला ने घूंघट उठा लिया। वे अभिनव को रोते हुए देखते हैं। अभिनव कुछ नहीं कहता। मुस्कान जा रही है तो मेरे आंसू निकल आए। मुस्कान उसे गले लगाती है और रोती है। कायरव नीला को साथ आने के लिए कहता है। नीला कहती है, मैं नहीं आ सकती। मनीष कहता है कि कायरव सही कह रहा है, समय बदल गया है, तुम आ सकते हो। सुरेखा सोचती है कि उदयपुर में कसौली खुलें, पड़ोसियों को भी साथ लें। नीला कहती है, धन्यवाद, लेकिन मैं अपने तीन बच्चों को यहाँ नहीं छोड़ सकती। मैं आपसे अनुरोध करती हूँ कि अगर मुस्कान ने कोई गलती की हो तो उसे माफ कर दें। दादी का कहना है कि वे हमारी बेटी है। अभिनव कहते हैं कि मैं दूसरों के परिवारों को देखने का सपना देखता था, मुझे नीला और मुस्कान के रूप में एक परिवार मिला, मुझे एक पत्नी और बेटा मिला। वह भावुक हो जाता है। कायरव उसे गले लगाता है। मुस्कान की विदाई की रस्में हो चुकी हैं। अक्षु कहता है कि मैंने तुम्हें नहीं बताया क्योंकि तुम तनाव में थे, हम अभीर को सच नहीं बताएंगे। अभिनव कहते हैं, नहीं, अब उन्हें सच बताने का समय है, मैं उनका पिता हूँ, भले ही नाम मात्र का हूँ, मैं उन्हें परेशान और चिंतित नहीं देख सकता, मैं उन्हें सच बताऊंगा। मनीष।
कहता है कि मैं अब चुप नहीं बैठूंगा, मैं सबके सामने मंजरी से बात करूंगा। अभि और अक्षु को पता होना चाहिए कि मंजरी क्या सोचती है। मंजरी भी पूछती है कि आप अक्षु और अभिनव से कब बात करेंगे, अभिर को सच्चाई पता होनी चाहिए। अभि कहता है कि मैंने अक्षु से उसे सच बताने के लिए कहा। अभि जानता है कि अभिनव उसका असली पिता नहीं है। वह पूछती है कि समस्या क्या है। अभि कहता है कि अभिनव को ये नहीं पता था, मैंने अक्षु से उसे बताने के लिए कहा। मुझे लगता है कि उसने उसे बताया था, इसलिए वह चिंतित लग रहा है। थोड़ा धैर्य रखें, ये अबीर के बारे में है। आरोही देखती है। अभि, अभिनव और अक्षु अभिर को देखते हैं। अभिनव कहते हैं कि हम आपसे नाराज नहीं हैं, हम आपसे कुछ कहना चाहते हैं। मंजरी देखती है। मनीष आता है और कहता है कि मुझे रूही और तुम्हारे लिए आइसक्रीम मिली है, जाओ और खाओ। अक्षु का कहना है कि हमें कुछ छोटी सी बात करनी थी। मनीष का कहना है कि आइसक्रीम से बढ़कर कुछ भी नहीं है। आभिर जाता है। अभिनव कहते हैं कि हमें आपको कुछ बताना था। मनीष कहते हैं, कोई जरूरत नहीं, कोई भी आपको सच बताने के लिए मजबूर नहीं कर सकता। अभि कहता है कि वे यह जानता है कि अभिनव उसका असली पिता नहीं है। माता पिता होने के नाते उसे सच बताना हमारी जिम्मेदारी है। मैंने हमेशा अक्षु और अभिनव की भावनाओं का सम्मान किया है, मैं उस पर दबाव नहीं डाल रहा हूँ। मनीष कहते हैं कि आप नहीं, मंजरी ऐसा कर रही है, उसने अभिनव को ऐसी बात बताई है। अभि कहता है कि उसने वही कहा होगा जो मैं चाहता हूँ। मनीष कहते हैं कि आप जानते हैं कि उन्होंने अभिनव से क्या कहा। अभि कहता है कि वे अभिर की दादी है, क्या वे उसके बारे में बात नहीं कर सकती? मनीष कहता है कि उसे अभीर के बारे में सोचने का अधिकार है, लेकिन उसे अक्षु और अभिनव के बारे में बताने का कोई अधिकार नहीं है। उसे यह कहने का कोई अधिकार नहीं है कि अभी अक्षु और अभीर एक आदर्श परिवार है और अभिनव का इसमें कोई स्थान नहीं है। अक्षु अभिनव को रोते हुए देखती है।